नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ खुशबू। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। मोदी योगी की मुलाकात से अफवाह गैंग को करारा जवाब। एक घंटे से ज्यादा की मीटिंग में यूपी के विकास और दूसरी रणनीति पर हुई बात। बीजेपी छोड़ मुकुल रॉय की ममता गैंग में वापसी, बीजेपी नेताओं को धमकाने और तोड़ने की साजिश रच रही है ममता। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद का केजरीवाल पर आरोप, दिल्ली सरकार पर राशन माफिया का नियंत्रण, हर घर अन्न एक जुमला। नितिन के जाने के बाद पायलट की नाराजगी पर कांग्रेस में भूचाल, फोन कर पायलट को मनाने में जुटी Priyanka Gandhi, बागी नेताओं से भी की बात। और परमबीर सिंह को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका, एससी का याचिका पर विचार करने से इनकार, कहा जिनके घर कांच के हो वो दूसरों पर पत्थर नहीं फेंकते। पहली खबर प्रधानमंत्री मोदी और यूपी के मुख्यमंत्री योगी की मुलाकात पर। आज दिल्ली में पीएम के साथ सीएम योगी की बैठक करीब सवा घंटे तक चली। इस बैठक में यूपी के विकास मिशन 2022 समेत कई मुद्दों पर चर्चा हुई, साथ ही कैबिनेट विस्तार पर भी मुहर लगी। इससे पहले सीएम योगी ने गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात की। डॉक्टर साहब, इस मुलाकात से बीजेपी के खिलाफ अफवाह फैलाने वालों के मुंह पर तो थप्पड़ लग गया होगा।
देखिए, थप्पड़ ही नहीं लगा है, ये तो उनके कलेजे पे छुरी चल गई है, क्योंकि ये जो मीटिंग आज हुई है ये एक ऐतिहासिक मीटिंग है, क्योंकि इस मीटिंग में तय हो गया है कि कमांडर इन चीफ यूपी के चुनाव के वो योगी आदित्यनाथ होंगे, और योगी आदित्यनाथ ही तय करेंगे कि किसे टिकट मिलेगा, किसे टिकट नहीं।
जी। जी। जी।
साथ ही साथ कौन से मंत्री हटाए जाएंगे, कौन से मंत्री को टिकट उनका काटा जाएगा, ये सारी चीज़ें अब योगी आदित्यनाथ तय करेंगे। इसकी वजह यह है कि आरएसएस ने ये एक प्रिंसिपल स्टैंड लिया है कि हर राज्य के चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे का इस्तेमाल ना हो, उससे मोदी की साख पे भी एक असर पड़ता है और साथ ही साथ विपक्षियों को एक हथियार मिल जाता है कि आप प्रधानमंत्री मोदी तो प्रधानमंत्री हैं, मुख्यमंत्री का चेहरा कौन है, और उससे पार्टी को नुकसान भी होता है।
जी। जी।
तो प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा 2024 में लोकसभा चुनाव के लिए रिजर्व कर दिया गया और यूपी का चेहरा और सारा रणनीति वो योगी आदित्यनाथ के हाथ में सौंप दिया गया है। अब जो मैंने कहा कि क्यों छुरी चलेगी इस लुटियन गैंग, ये जो कांग्रेसी इकोसिस्टम के ऊपर ये सेकुलर इंडस्ट्री क्यों आज परेशान होगी, वो इसलिए कि यही लोग कहते हैं कि दिल्ली पे कुर्सी, सत्ता, प्रधानमंत्री, इसका रास्ता लखनऊ से गुजरता है, यूपी से गुजरता है। अब कमांडर इन चीफ योगी हैं तो ये साफ साफ संकेत है कि भविष्य में योगी जी के लिए प्रधानमंत्री बनने का रास्ता भी इससे साफ हो जाएगा। अभी तो ये मोदी से परेशान है, ये योगी जी आ जाएंगे, प्रधानमंत्री बन जाएंगे, इनका क्या होगा, उसी खौफ में ये जी रहे हैं।
जी, अगली खबर बंगाल की बड़ी हलचल पर। कुछ महीने पहले ममता गैंग को छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए मुकुल रॉय वापस ममता के खेमे में चले गए हैं, क्योंकि ममता लगातार बंगाल में बीजेपी के नेताओं को तोड़ने की साजिश रच रही है। पिछले एक महीने में औसतन हर दिन बीजेपी के एक कार्यकर्ता को मौत के घाट उतारा गया। इस बीच मुकुल रॉय के इस तरह तृणमूल में वापस आने से कई सवाल खड़े हो गए। डॉक्टर साहब, मुकुल ममता गैंग में डर कर गए या फिर कोई और वजह है, उनकी फितरत ही ऐसी है?
देखिए, मुकुल रॉय तृणमूल कांग्रेस के संस्थापकों में से हैं और वो ममता बनर्जी के समकक्ष लीडर हैं। ममता बनर्जी तृणमूल की कांग्रेस हो, चेहरा होती थी, लेकिन जो ऑर्गेनाइजेशन जो डेवलप हुआ तृणमूल का, उसके करता धरता मुकुल रॉय थे। लेकिन जब 2014 का चुनाव जब नजदीक आया तो ममता बनर्जी अपने आप को एक नेशनल लीडर की तरह प्रोजेक्ट करना चाहती थी और उन्हें नेशनल लेवल पर प्रोजेक्ट कराने के लिए जो जिम्मेदारी दी गई मुकुल रॉय को दी गई, क्योंकि मुकुल रॉय के रिश्ते तमाम पॉलिटिकल पार्टीज से हैं। तृणमूल कांग्रेस में उनका कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, कोई ऐसा तृणमूल का लीडर नहीं है जो फ्रीली अलग अलग पार्टी के लीडर से बातचीत कर सकता हो। तो वो 2014 में ममता बनर्जी को नेशनल स्टेज पे लाने के लिए काम कर रहे थे और उसी दौरान अन्ना हजारे का के साथ ममता का गठबंधन होता है। अन्ना हजारे के साथ रामलीला मैदान में एक रैली तय की जाती है, लेकिन रैली सुपर फ्लॉप हो जाता है, 2000 लोग भी नहीं पहुंचते हैं और ममता बनर्जी से मुकुल रॉय का की जो दूरी है उसी घटना के बाद से बढ़ने लगती है। उसके बाद कई सारी चीज़ें हुई। जब एक लीडर जो ममता बनर्जी का साय की तरह था उसका पोजीशन खराब होता है, कई सारे लोग उस जगह को भरने की कोशिश करते हैं और धीरे धीरे ये तृणमूल कांग्रेस के अंदर एलिनेट हो गए। और जब वो एलिनेट हो गए तो उनको लगा कि उनको वहाँ उतना इज्जत नहीं दी जा रही है, उनका वहाँ वैसा कोई काम नहीं बचा है, इसलिए वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए।
अब भारतीय जनता पार्टी के लिए कहना पड़ेगा कि हाथी खरीदना तो आसान है, हाथी को पालना बड़ा मुश्किल है। और इसलिए आपने इतने बड़े कद्दावर लीडर को तो आप अपनी पार्टी में लेकर के आ गए, लेकिन आपने इस बड़े लीडर का इस्तेमाल करना, उसकी अकल आपको नहीं आई। आप फिर भी दिलीप घोष और अमिताभ और पता नहीं बहुत सारे छोटे मोटे लीडर जिनकी कोई साख नहीं थी, उस पर आपने ज़्यादा भरोसा किया। मुकुल राय को यहाँ अगेन उसको कॉम्पीट करवा दिया आपने छोटे मोटे लीडर्स से। अब यहाँ पर भी दिक्कतें हो रही थी, लेकिन फिर भी वो नहीं जाते। लेकिन शुभेंदु अधिकारी को लीडर ऑफ अपोजिशन बना दिया गया, जो तृणमूल में मुकुल रॉय से काफी जूनियर हुआ करते थे। मुकुल रॉय सीनियरिटी के मसले में चूंकि वो एक एमएलए भी हैं, इसलिए उनका हक ज्यादा था कि वो लीडर ऑफ अपोजिशन बने, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इसलिए मुकुल रॉय को लगा कि इससे तो बेहतर है कि ममता बनर्जी के स्कीम में वो फिट हो जाएं, क्योंकि ममता बनर्जी फिर से वो नेशनल एस्पिरेशंस उनका जागा है कि 2024 में वो मोदी के खिलाफ लड़ना चाहती हैं, एक प्रधानमंत्री के रूप में खुद को पेश करना चाहती हैं। तो आपको ऐसे लोगों की ज़रूरत पड़ेगी जो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी से आपकी बातचीत, सुलह, अलायंस, बाकी सारे काम को कर सके। तो ममता बनर्जी की स्कीम में उनका जो नेशनल एस्पिरेशंस है उसमें मुकुल रॉय फिट बैठते हैं, और मुकुल रॉय बीजेपी में एक अनफिट सा महसूस कर रहे थे, इसलिए वो उसमें शामिल हो गए।
जी, अब बात केजरीवाल के राशन पॉलिटिक्स पर। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने केजरीवाल की ऑक्सीजन से लेकर राशन पर नौटंकी का पर्दाफाश किया और आरोप लगाया कि दिल्ली सरकार राशन माफिया के नियंत्रण में है। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि केजरीवाल ऑक्सीजन तो पहुंचा नहीं सके, मोहल्ला क्लिनिक में दवा तो पहुंचा नहीं सके, अब हर घर अन्न का एक जुमला और दे दिया। डॉक्टर साहब, रविशंकर प्रसाद का कहना तो ठीक ही है।
देखिए, ये केजरीवाल दरअसल भारत के राजनीति की ये नटवर लाल है।
जी।
He is a demagogue. वो एक ऐसा आदमी है, पता नहीं रविशंकर प्रसाद ने ये क्यों नहीं बताया कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो ये कह रहा था कि भाई बच्चों की को लगवाना मेरी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है, बच्चों का वैक्सीन अभी तक बना नहीं, और ये प्रायोरिटी और कलेजा चीर के अपना दिखाना भी शुरू कर दिया, पोस्टर भी छाप दिया कि बच्चों की वैक्सीन मोदी जी आपने विदेश क्यों भेज दिए। अब ये देखिए, अब ये घर घर राशन वाला जो मसला है ये बिल्कुल एक नक्सली वामपंथी सेटअप क्रिएट करना चाहता है दिल्ली के अंदर में। जिस तरह से इसने खाकी वर्दी देकर के अपने अपने कार्यकर्ताओं को सिविल डिफेंस में खड़ा कर दिया है, जो वसूली के अलावा कोई काम उनका है नहीं। दूसरा, जब कभी ये ऑड इवन होता है, आप देखिए सड़कों पे लोग आ जाते हैं, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता वो दिन भर बैठते हैं पाँच घंटे और हज़ार रुपये लेकर के घर जाते हैं। ममता बनर्जी ने यही काम कर रखा है बंगाल के अंदर में, तो सिविल डिफेंस, तो स्टूडेंट डिफेंस, तो वुमेन डिफेंस, इस तरह के कई सारे जो है अपने कार्यकर्ताओं को आप पैसा देने का एक तरीका आप बना देते हैं। अब इसने एक नई चाल चल दी, भाई राशन किसको कहाँ कैसे मिल रहा है उसको पहले आपने सुधारा क्या? आप तो कहते थे कि भाई सबसे ईमानदार सरकार हम चलाते हैं, तो फिर आपने इस पूरे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को आधार से क्यों नहीं जोड़ा? आपने क्यों नहीं इसे इंटरनेट से जोड़ा? बाकी राज्यों में हो रहा है लेकिन आप वो काम करते नहीं हैं। तो ये जो आरोप है वो सही है, लेकिन इसमें एक एडिशनल चीज और है। एडिशनल बात ये है कि इस घर घर अनाज पहुंचाने के स्कीम में ये तमाम अपने जो आम आदमी पार्टी के जो लुम्पन ब्रिगेड है, जो बेरोजगार लोग हैं, उनको जो है वो फिट करने में जुड़े हुए हैं। तो ये सरकारी पैसे से अपना प्रचार कैसे किया जाए, ये तो केजरीवाल से कोई सीख ले। और सरकारी पैसे से अपनी पार्टी कैसे चलाई जाती है, उसी की ये तिकड़मबाजी है।
जी, अगली खबर कांग्रेस की। कांग्रेस में घमासान मचा हुआ है। जितिन प्रसाद छोड़ चुके हैं और Sachin Pilot नाराज चल रहे हैं। पायलट काफी वक्त से गहलोत के खिलाफ बगावत पर उतरे हुए हैं और उनके गुट के साथ अलग मीटिंग भी कर रहे हैं। कांग्रेस की स्थिति इतनी खराब हो गई है कि अब खुद फोन कर Priyanka Gandhi नाराज नेताओं को मनाने में लग गई हैं। प्रियंका ने गुरुवार देर रात Sachin Pilot को फोन करके उनसे बातचीत की। डॉक्टर साहब, कांग्रेस में तो चूहे बिल्ली का खेल चल रहा है।
देखिए, Sachin Pilot दिल्ली पहुंच गए हैं और रविवार तक वो दिल्ली में रहेंगे। अब दिल्ली में वो किससे किससे मिलते हैं, ये एक बड़ा सवाल है। हालांकि खबर यह आ रही है कि प्रियंका वाड्रा उनसे मिलना चाहती है, लेकिन कब मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, मिलेंगे कि भी नहीं मिलेंगे, इस पे एक प्रश्नवाचक चिन्ह है। लेकिन जहां तक हमारी जानकारी है कि वो मिलेंगे, वो सारी बातों को बताएंगे कि अगर वो बगावती तेवर जो अपना रखा है उन्होंने, आखिर क्यों बगावत पे वो उतारू हैं। दरअसल राहुल गांधी को ये समझ नहीं है कि राजनीति में आप किसी लीडर से क्या वादा करते हैं, कैसे उसको पूरा करते हैं और क्या वादा करना चाहिए। आपने मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया को वादा कर दिया कि अगर सरकार बनती तो आप मुख्यमंत्री बनेंगे। उसी तरीके से राजस्थान में आपने Sachin Pilot को दो साल आप वो गांव-गांव, शहर-शहर घूम घूम कर कांग्रेस पार्टी को मजबूत किया, उसकी वजह से कांग्रेस पार्टी सरकार में वापस आई। और आपने क्या किया? आपने ये समझा दिया कि लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं, वहां पे हमको एक मैच्योर्ड लीडर की जरूरत है, लोकसभा का चुनाव खत्म हो जाएगा फिर आपको मुख्यमंत्री हम बना देंगे।
जी।
तो वादा पे वादा आपने कर दिया, लेकिन वो पूरा हो नहीं रहा। तो इसलिए बगावती तेरह उनको मना किया गया था कि भाई आप आज दौसा नहीं जाएंगे, अलग वहां पे केंद्र सरकार की नीतियों के खिलाफ ये लोग प्रोटेस्ट करने वाले थे। कांग्रेस का अलग प्रोग्राम हुआ और Sachin Pilot का कांग्रेस पार्टी से अलग प्रोटेस्ट रहा। तो कहने का मतलब ये है कि राजनीति में जो लोग पार्टी चलाते हैं उनमें अगर सारे जो लोकल लीडर्स हैं उनके एस्पिरेशंस को अगर आप नियंत्रित नहीं कर सकते, पार्टी के अंदर डिसिप्लिन मेंटेन नहीं कर सकते, और अगर आप पार्टी के लिए खुद एक बोझ बने हुए हों जिसकी वजह से लोग जो टैलेंटेड लोग हैं वो पार्टी छोड़ के बाहर जाना चाहते हैं, तो फिर इससे ये कंट्रोल होगा नहीं, ये कंट्रोल होगा नहीं। सोनिया गांधी के पास एकमात्र रास्ता है, Sachin Pilot को आप मुख्यमंत्री बनाओ या फिर राजस्थान के अंदर कांग्रेस पार्टी का टूटना वो बिल्कुल तय है।
जी, आखिरी खबर परमबीर सिंह पर। मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने परमबीर सिंह की याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया है और कहा है कि जिनके घर शीशे के हों वो दूसरों के घरों पर पत्थर नहीं फेंकते। परमबीर सिंह ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर उनके खिलाफ शुरू किए गए सभी जांचों को महाराष्ट्र के बाहर स्थानांतरित करने की गुहार लगाई थी। डॉक्टर साहब, सुप्रीम कोर्ट ने तो एक पंक्ति में ही महाराष्ट्र के वसूली गैंग को थप्पड़ मार दिया है।
सुप्रीम कोर्ट का जो बयान है वो परमबीर सिंह के ऊपर बिल्कुल फिट बैठता है।
जी।
भाई अब तक तो आप यही काम करते आ रहे थे, हम लोग लगातार इस बात को कहते आ रहे हैं, जब से ये सुशांत का मसला शुरू हुआ, जब से अर्नब गोस्वामी को गिरफ्तार किया, आप तो खुद मुंबई के पुलिस कमिश्नर थे, जब आप खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक झूठी खबर को, एक झूठे आरोप को सच साबित करने के लिए तमाम तरह के ये जो लोग अभी जेल के सलाखों के अंदर हैं, वसूलू गैंग के जो इनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं, तो उस समय आपको सिस्टम समझ में नहीं आ रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इतने साल तक तुमने इस सिस्टम को चलाया है और आज तुमको इसी सिस्टम के ऊपर भरोसा नहीं है, तो आपके ऊपर जो आरोप लगे हैं वो आरोप उसको आपको झेलना होगा। राहत नहीं मिली, अच्छा हुआ। अगर परमवीर सिंह न्याय चाहते हैं और सत्य को सामने लेकर के आना चाहते हैं तो जितनी भी कंट्रोवर्शियल इश्यूज हैं उसमें उनको सामने आना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि सुशांत के केस में क्या हुआ, अर्नब गोस्वामी के केस में क्या हुआ, बहुत सारे और भी कंट्रोवर्शियल इश्यूज हैं, उन सारे केसेस में क्या हुआ, क्या दबाव था, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, जनता की नज़रों में अपने आप को पाक साफ करें। अगर कोई गलती हुई है तो उसकी वो माफ़ी मांगें और लोगों की नज़रों में एक ऐसा आईपीएस अधिकारी के रूप में जाने जाएं कि आदमी तो ठीक था लेकिन सिस्टम की वजह से वो ये सब काम कर रहा था। अदरवाइज अभी सुप्रीम कोर्ट से उनको राहत नहीं मिली है, कल लोअर कोर्ट से उन्हें राहत नहीं मिलेगी और जनता की अदालत में उनको तो राहत वैसे भी कभी नहीं मिलने वाली है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।